Hello students, I am Gurvinder Kaur, senior faculty abhimanu IAS। और आज यहाँ पे स्टूडेंट हम पंजाब पीसीएस के प्री वाई क्यू को स्टार्ट करने वाले हैं। और यहाँ पे जो हम पेपर डिस्कस करने वाले हैं स्टूडेंट वो है हमारा 2015 का पेपर। इससे पहले हमने 2013 का पेपर कवर किया जिसमें स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया, राइट। ये जो आपको वीडियोस हैं वो आपको रिकॉर्डेड वीडियोस आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी। इससे पहले वाले जो मेरे सेशंस हैं वो भी प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं, तो जो भी स्टूडेंट ने पहले वाले सेशंस मिस किए हैं आप पहले उनको जाकर देखिए, ठीक है। हाँ, डायरेक्टली भी आप यहाँ पे आ सकते हो, वीडियो देख सकते हो, आज कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हाँ 2013 का पेपर भी आप वहाँ से कवर कीजिए, ठीक है जी। ओके ओके, तो आज हम स्टार्ट करते हैं 2015 का paper. See here student, PYQ की बहुत अच्छी खासी इंपॉर्टेंस होती है, राइट। पीवाईक्यू ही होता है जो आपको एग्जाम को समझने में आपकी हेल्प करता है, राइट। सिलेबस और जो पीवाईक्यू है दोनों ही चीज़ें जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपको किसी एग्जाम को समझना है, उसके पैटर्न को समझना है, किस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं उस चीज़ को समझना है, है ना, क्या डिफिकल्टी लेवल है, किस तरीके के करंट अफेयर पूछे जा रहे हैं, फैक्चुअल क्वेश्चन आ रहे हैं वो एप्लीकेशन बेस्ड आ रहे हैं या फिर वो बहुत ही you know deep पूछे जा रहे हैं या ऊपर ऊपर से पूछे जा रहे हैं, इन सब का आइडिया स्टूडेंट आपको पीवाईक्यू से ही लगता है, ठीक है जी। तो पहला पीवाईक्यू देखते हैं, यहाँ पे हम शुरू करते हैं, ठीक है जी। तो पहले आपको क्या करना है, पढ़ना है, पॉज लेना है, फिर आप उसका आंसर कीजिए, ठीक है जी। तो पहला क्वेश्चन आप पढ़ना शुरू कीजिए स्टूडेंट, क्वेश्चन पढ़िए बेटा। In haemoglobin iron shows which of the following oxidation state. Haemoglobin के बारे में मैंने आपको क्लासेस में भी बताया स्टूडेंट, what is HB, क्या है ये, कैरियर ऑफ द ऑक्सीजन। ये एक तरीके का कैरियर है, कैरियर है किसका, ऑक्सीजन का। जो हमारी बॉडी में ऑक्सीजन मॉलिक्यूल होता है उसको ये सेल्स तक कैरी करके लेके जाता है, ठीक है, आरबीसी के अंदर। ओके, तो ये शोल्डर की तरह एक्ट करता है, शोल्डर पे ऑक्सीजन को रख के फिर लेके जाते हैं, ठीक है। मैं ऐसे सिंपल वर्ड में अगर आपको समझाऊं तो, ठीक है जी। तो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट पूछिए, ठीक है। तो oxidation state you know that आपने छोटी क्लासेस में जरूर पढ़ा होगा, फेरस, फेरस टू प्लस, टू प्लस जो है वो हमें क्या चाहिए होती है, ऑक्सीडेशन स्टेट चाहिए फेरस टू पॉइंट टू प्लस की, किसके अंदर, हीमोग्लोबिन के अंदर जो आयरन प्रेजेंट होता है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होनी चाहिए, टू प्लस, ठीक है, उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट, तभी तो वो ऑक्सीजन को कैरी करेगा, ठीक है। तो फेरस, फेरस के बारे में आपने जरूर सुना होगा, राइट, आयरन के बारे में, ठीक है। तो टू प्लस उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होनी चाहिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन था स्टूडेंट, बहुत ही इजी, ठीक है। हमारी बेसिक साइंस के क्वेश्चन है ये, ठीक है। हर बच्चे ने क्लास में ज़रूर पढ़ा होता है, ठीक है, कि एचबी के अंदर जो आयरन है, राइट, वो कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, टू प्लस ऑक्सीजन शो करता है, ठीक है जी। ओके ओके, नहीं भी पता तो भी कोई दिक्कत नहीं है, रिकॉल हो गया आपको, ठीक है, पढ़ा आपने ज़रूर होगा, बस यहाँ रिकॉल हो गया, ठीक है जी। ओके ओके, let's see.
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं स्टूडेंट। अच्छा, ये जनरल साइंस के क्वेश्चन है स्टूडेंट। अभी जो हम क्वेश्चन पढ़ेंगे ना वो सारे के सारे जनरल साइंस के पढ़ेंगे, जनरल साइंस के क्वेश्चन पढ़ेंगे हम यहाँ पे सारे के सारे, ठीक है जी। जनरल साइंस के, जनरल साइंस के क्वेश्चन पढ़ेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, साइंस जो है स्टूडेंट, आप पीपीएससी के लिए अगर आपको साइंस प्रिपेयर करनी है, अगर आपने मेरी क्लासेस नहीं भी लगाई हैं या आप abhimanu IAS के स्टूडेंट नहीं हैं, तो भी किसी बच्चे को अगर सेल्फ स्टडी से पढ़ना है तो वो नाइन्थ टेंथ की एनसीईआरटीज पढ़ सकता है, नाइन्थ और टेंथ क्लास की एनसीईआरटी पढ़ सकता है, ठीक है, for clearing your basics regarding the science and technology for general science for the PPSC, right. But हाँ, सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ के आपका you know science and technology cover नहीं हो जाता है। इसके लिए आपको एडवांस you know जो आपकी एडवांस साइंस है उसको भी पढ़ने की नीड है, because अगर आप 2020 का पेपर देखो तो उसमें जनरल साइंस जो हमारी बेसिक साइंस है उसमें से सिर्फ दो क्वेश्चन आए थे, बाकी सारी साइंस के क्वेश्चन जो थे वो एडवांस साइंस ही आए थे। एडवांस साइंस का मतलब है कि biotechnology, nano technology, defence, I I C T, right, information and communication technology, robotics, nano technology, space technology, यहाँ से क्वेश्चन आए थे, ठीक है जी। तो करंट ओरिएंटेड आपके क्वेश्चंस रेडी होने चाहिए for the science and technology, ठीक है जी, ओके। बट हाँ, it doesn't mean कि आप जो है वो बेसिक साइंस नहीं पढ़ोगे, बेसिक साइंस आपको करके जानी है क्योंकि आपके सिलेबस में मेंशन है, ठीक है। तो प्रीलिम्स के सिलेबस में मेंशन है आपकी, ठीक है, तो आपको उसको करके ले जाना है, ठीक है जी, ओके। तो नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ते हैं। मे बी स्टूडेंट आज मेरी आवाज़ थोड़ी सी आपको गड़बड़ लग रही होगी, ठीक है, because मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मेरा गला भी ठीक नहीं है, so please cooperate with me, ठीक है। और अच्छा, थर्ड क्वेश्चन पढ़ते हैं यहाँ पे स्टूडेंट। थर्ड क्वेश्चन पढ़िए बेटा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है, बेसिक केमिस्ट्री का क्वेश्चन है स्टूडेंट, बेसिक केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, पढ़ो। कहता है the cleansing action of soap occurs because, जो हम कपड़े साफ करते हैं स्टूडेंट उसमें जो हमारी साबुन होती है वो किस तरीके से क्लींजिंग एक्शन करती है, मतलब कि वो कैसे कपड़ों को साफ कैसे कर देती है। तो सी here, इसका अगर आप सिंपल सा मैकेनिज्म समझो तो स्टूडेंट हमारे पास क्या होती है, सोडियम, सोडियम या फिर पोटासियम के, सोडियम या फिर पोटासियम के हमारे पास क्या प्रेजेंट होते हैं स्टूडेंट, सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं, Na positive या फिर हमारे पास के पोटासियम के सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं with carboxylic acid, with carboxylic acid की एक लॉन्ग लंबी सी चेन होती है स्टूडेंट, राइट, कुछ इस तरीके से। आ, मैं आपको रफ पेज पे बना के दिखाती हूँ। सी here student, carboxylic acid के एक साइड हमारे Na पॉजिटिव साल्ट लगा होता है और एक साइड हमारी Ca, ठीक है। इसकी हमारी कार्बोक्सिलिक एसिड की हमारे पास एक चेन होती है यहाँ पे, ठीक है जी। तो यहाँ पे क्या है, इसमें क्या है, हमारे पास दो एंड बनते हैं, ठीक है, दो एंड बनते हैं स्टूडेंट, एक पोलर एंड होता है और एक हमारा नॉन पोलर एंड होता है, ठीक है जी। दो एंड होते हैं, एक पोलर और एक नॉन पोलर। जो हमारा पोलर एंड है वो फॉर एग्जांपल ये हमारा डर्ट का पार्टिकल है, हमारी क्या है, हमारी शर्ट के ऊपर वो डर्ट का पार्टिकल या फिर मैं कहूँ कि ग्रीस का या ऑयल का पार्टिकल है, ठीक है। अभी इसको निकालना है तो निकालने के लिए साबुन एक्शन कैसे करेगी, सीयर साबुन क्या करेगी, मिसल्स बनाएगी, ठीक है। जो इसका पोलार एंड होगा, मतलब कि पोलार एंड का मतलब कि जो वाटर लविंग एंड होगा, जिसको हम हाइड्रोफिलिक एंड कहते हैं, वो पानी में घुल जाएगा, वो पानी में घुल जाएगा। और जो हमारा हाइड्रोफोबिक है, मतलब कि जो हमारा वाटर हेट वाला है, ठीक है, हाइड्रोफोबिक वाला एंड है, वो क्या करेगा, नॉन पोलार मतलब कि डर्ट के साथ क्या कर लेगा, अपना बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। इसके साथ ये हमारी डर्ट है ना, या हम कहें कि ग्रीस का पार्टिकल है, या फिर हम कहें कि ऑयल का, ठीक है, एक ही बात है, ठीक है। इसको हमें निकालना है, रब, ठीक है। तो फिर जब हम कपड़े के ऊपर उसको रब करेंगे तो होगा क्या, ये जो पानी के साथ क्या होगा, ये जो डर्ट का पार्टिकल है इसको ये जो बॉन्ड है ये खींचेंगे, ठीक है, और इसको क्या करेंगे, डर्ट को पानी के साथ क्या कर लेंगे, वॉश आउट कर लेंगे। पानी के साथ क्या हो जाएगा, ये वॉश आउट हो जाएगा जब हम इसको रब करेंगे। तो ये जो डर्ट है वो कपड़े के साथ जो चिपका हुआ था वो क्या हो जाएगा, इससे अलग हो जाएगा, ठीक है जी। तो इसमें मेन दो कंपाउंड्स हैं हमारे पास, एक हमारा सोडियम या पोटासियम के सॉल्ट्स और एक हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड की चेन, कार्बोक्सिलिक एसिड की चेन, ठीक है जी। कार्बोक्सिलिक एसिड की हमारे पास क्या है यहाँ पे, चेन है, ठीक है जी, ओके। तो सी, तो पहले ऑप्शन में कहता है the oil and grease can be dissolved in the hydrophobic centres of soap micelles and wash away. दूसरा कहता है oil and grease can be absorbed in the hydrophilic centre of the soap micelles and washed away. तीसरे में ये बोलता है, कहता है oil and grease can be absorbed in both hydrophilic and hydrophobic centre but not washed away. चौथे में कहता है cleansing action is not related to micelles. तो अब आप बताओ इसमें से करेक्ट क्या ऑप्शन होगा। अब तो मैंने आपको समझा भी दिया है ना, तो बताओ फिर इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा।
हाँ जी, तो कौन सा होगा? A option is correct option होगा, है ना। कैसे? Oil and grease can be absorbed into the hydrophobic centers of the soap micelles and washed. ठीक है, क्योंकि वो हाइड्रोफोबिक एंड से जुड़ेंगे, ठीक है, और वहां पे क्या है, सोप मिसल्स उसको वॉश करेंगे, ठीक है। Sorry students, okay, तो लेट्स सी। हाँ जी, फोर्थ नंबर क्वेश्चन पढ़ो, बहुत ही आसान है, करंट अफेयर का न्यूज है, इवन आप स्टैटिक का भी बोल सकते हो, करंट का भी बोल सकते हो। पंजाब जीके का क्वेश्चन है, कहता है Jaya and Ratna developed for green revolution in India in varieties of what. Jaya और रत्ना की आपको ग्रीन रेवोल्यूशन, ग्रीन रेवोल्यूशन का मतलब कि जो हाइब्रिड वेराइटीज थी, है ना, उनकी बात कर रहे हैं। तो जया और Ratna developed for the Indian green revolution, sorry in India. तो वैरायटी किसकी है ये बताओ जल्दी से, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, किसकी वैरायटी है? राइस की वैरायटी है ना, राइस की पॉपुलर वैरायटीज हैं जया और रत्ना, ठीक है जी। फिफ्थ क्वेश्चन पढ़िए फटाफट से, कहता है who among the following describes democracy as the tyranny of the majority. कहता है किसने एक्सप्लेन किया described the democracy as the tyranny of the majority, किसने एक्सप्लेन किया था बताओ, किसने एक्सप्लेन किया था? एलेक्सिस डी टॉकविले ने एक्सप्लेन किया था, ठीक है। It is one of the founder of the America, ठीक है। इसने बोला था, क्या एक्सप्लेन किया था? Democracy as the tyranny of the majority, ठीक है जी। तो एलेक्सिस डी टॉकविल ने ये बात कही थी, ठीक है। ये एक वन ऑफ द फाउंडर भी थे अमेरिका के, ठीक है जी, ओके। उन्होंने इवन यहाँ तक भी बताया था कि जहाँ पे मेजॉरिटी पॉपुलेशन होती है, एक्चुअली में बात ये थी कि जहाँ पे भी मेजॉरिटी कोई मान लो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी है तो वहाँ पे वो कभी भी माइनॉरिटी को टॉलरेट नहीं करते। तो उन्होंने बोला था कि ये बात अच्छी नहीं है, ठीक है, it's not a good for the America और यू नो ह्यूमन सिविलाइजेशन कि आप जो है वो माइनॉरिटी को यू नो भगा दो वहाँ से या उनके साथ आप मारपीट करो, ये अच्छी चीज़ नहीं है, ठीक है, ओके। तो लेट्स मूव फर्दर। हाँ जी, तो सिक्स नंबर क्वेश्चन पढ़िए, फिर से साइंस एंड टेक्नोलॉजी आ जाता है यहाँ पे। हाँ जी, पढ़िए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इवन हमने क्लास में भी इसको कवर किया है, ठीक है। The organ of human body which collects carbohydrates in the form of glycogen. तो कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ग्लाइकोजन की फॉर्म में कार्बोहाइड्रेट को कौन स्टोर करता है? तो कौन स्टोर करता है स्टूडेंट? लीवर स्टोर करता है, है ना। ग्लाइकोजन की स्टोरेज कौन करता है? लीवर करता है। ये बात आप सबको पता होगी, जैसे इसने भी मेरी क्लास लगाई होगी, ठीक है जी। Okay okay, let's move further, sorry.
तो क्वेश्चन पढ़ना है आपको, सेवंथ नंबर क्वेश्चन पढ़िए, सेवंथ नंबर क्वेश्चन। अब पढ़ो, तो ऊपर चला गया। कहता the working of capital fibre cable is based on the principle what? Optical fibre हमने क्लास में भी किया था इसको, है ना, याद आया? याद तो आ ही गया होगा, पक्की बात। ऑप्टिकल फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर जो है किस पे काम करते हैं? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होती है स्टूडेंट, ये आप मुझे बताओगे कमेंट बॉक्स में। Please write down the definition of total internal reflection, और इवन जो मैंने आपको समझाए थे वो एग्जाम्पल्स भी आप मेंशन कीजिए ऑप्टिकल फाइबर के, ठीक है जी। तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में आप मुझे बताओगे, मैं आपको यहाँ नहीं बताऊंगी, हम इसको डिस्कस करेंगे कल, ठीक है। पहले आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ what is total internal reflection, ठीक है जी। तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में बात आप मेरे को बताना। ओके, नेक्स्ट मूव करते हैं हम फर्दर, क्वेश्चन नंबर एट। हाँ जी पढ़ो जी क्वेश्चन नंबर एट। कहता है X-rays do not show the phenomena of what? X-rays जो है वो कौन सा फिनोमिना शो नहीं करती हैं, ठीक है, शो नहीं करती हैं ये पूछा है बेटा, डू नॉट। तो डाइफ्रैक्शन शो करती है, बिल्कुल करती है, पोलराइजेशन बिल्कुल करती है, इंटरफेरेंस बिल्कुल करती है, वो डिफ्लेक्शन शो नहीं करती स्टूडेंट बाय इलेक्ट्रिक फील्ड, वो कभी भी डिफ्लेक्ट नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि उसके अंदर चार्ज पार्टिकल नहीं होते। डिफ्लेक्शन कहाँ पे होती है स्टूडेंट? जिसमें चार्ज पार्टिकल प्रेजेंट हो। तो जो हमारे एक्सरेज होती हैं स्टूडेंट उसके अंदर charge particles are not present, ठीक है जी। सो दैट्स वाई स्टूडेंट यहाँ पे क्या है, हमारा एक्सरेज जो है वो डिफ्लेक्शन शो नहीं करती हैं बाय इलेक्ट्रिक फील्ड, बिकॉज उसमें चार्ज पार्टिकल नहीं प्रेजेंट होते, ठीक है जी। ओके स्टूडेंट, कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था ना। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन पढ़िए आप बेटा, कितना मजा आता है ना जब स्टूडेंट इंटरेस्ट लेके पढ़ते हैं, फोकस के साथ पढ़ते हैं। तो ठीक है, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन पढ़ो। कहता है वन एच थ्री, मतलब कि हाइड्रोजन का आइसोटोप दिया हुआ है, ठीक है, वन एच थ्री और एक हाइड्रोजन, एक उसने दिया हीलियम का, टू फोर। अब मुझे बताना है आर व्हाट, तो बताओ क्या चीज है ये, क्या चीज है? न्यूक्लियर आइसोमर्स नहीं, आइसोटोन्स बिल्कुल, they are the isotones. Isotones कौन से होते हैं? जिनके अंदर सेम नंबर ऑफ क्या हो student, same number of neutrons present हो, same number of neutrons present हो।
ठीक है, same number of neutron present हो, यू नो दैट कि दिस वन एच, जैसे ये लिखा हुआ स्टूडेंट एच वन थ्री, ये क्या रिप्रेजेंट करता है स्टूडेंट, हमारे एटॉमिक नंबर को रिप्रेजेंट करता है। और ये किसको रिप्रेजेंट करता है, एटॉमिक मास को रिप्रेजेंट करता है। और जो एटॉमिक मास को रिप्रेजेंट करता है इट मीन्स जिसके अंदर प्रोटॉन प्लस हम न्यूट्रॉन को कैलकुलेट करते हैं, और एटॉमिक नंबर में हम सिर्फ और सिर्फ अकेले नंबर ऑफ प्रोटॉन को कैलकुलेट करते हैं। तो आप यहाँ पे देखो तो क्या है, यहाँ पे एक प्रोटॉन है, इसका मतलब यहाँ पे दो क्या है हमारे पास न्यूट्रॉन्स हैं हाइड्रोजन में, और हीलियम के अंदर स्टूडेंट क्या है, यहाँ पे दो हमारे पास प्रोटॉन है तो बचे दो ही हमारे पास क्या है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स है। तो same number of neutrons present है, इसलिए student this is we called isotones. What is isotope, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। तो आपका दूसरा क्वेश्चन हो गया स्टूडेंट, पहला what is total internal reflection, और दूसरा आपका क्वेश्चन हो गया व्हाट इज, बताओ व्हाट इज आइसोटोप। तो दोनों क्वेश्चन जो है स्टूडेंट वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखने हैं, देखते हैं कौन कौन रिप्लाई करते हैं, ठीक है जी। कंपटीशन करवाते हैं आपके बीच में, कंपटीशन है ना, फीलिंग आनी चाहिए। बहुत टाइम हो गया पेपर ही नहीं दिया आपने पीसीएस का, तो चलो यहीं पे हम कंपटीशन करते हैं, ठीक है। चलो तो टेंथ नंबर क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट फटाफट से, टेंथ नंबर क्वेश्चन पढ़ो, बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है फिजिक्स का। कहता है a block of weight one newton, एक ब्लॉक का वेट दिया हुआ स्टूडेंट आपको, एक ब्लॉक का वेट दिया हुआ स्टूडेंट आपको कितना, वन न्यूटन, ठीक है। कहता है is moving with an acceleration of, acceleration कितनी दी हुई है हमें, वन एम मीटर पर स्क्वायर, ठीक है। The force on the block पूछिए, फोर्स पूछिए, तो देखिए स्टूडेंट फोर्स क्या होती है, फोर्स का फॉर्मूला होता है M into A, mass into acceleration. वैसे तो स्टूडेंट आप सीधा सीधा निकाल लेते, आप मेरे को बोलते कि मैं वन, वन न्यूटन, वन को मल्टीप्लाई करो वन मीटर स्क्वायर से और आपका यहाँ पे वन न्यूटन, तो ये आ गया आपका one newton metre per second square. तो ये आ गई मैम वैल्यू, तो मतलब ए ऑप्शन सही है? नहीं नहीं नहीं, that's not the correct option, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे सारा ही गलत हो गए। बहुत बार बच्चे ऐसे ही निकालेंगे इसको, बहुत सारे स्टूडेंट ना ऐसे ही निकालेंगे इसको, ठीक है जी। तो यहाँ पे उसने क्या दिया हुआ है आपको, वेट वन न्यूटन दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर स्टूडेंट आपको अब निकालना पड़ेगा यहाँ पे मास, ठीक है, मास निकालना पड़ेगा स्टूडेंट सबसे पहले तो आपको, ठीक है। हाँ जी, तो निकालो फिर, क्या कैसे निकालोगे आप इसको, कैलकुलेट करो।
हाँ जी, तो कैसे निकालोगे आप इसको? सीयर यहाँ पे देखो आप, सीयर स्टूडेंट, हमें क्या है वेट का फॉर्मूला क्या होता है student? M into G, mass into gravity. भाई आपका जो वेट है स्टूडेंट वो किसकी वजह से? ग्रेविटी की वजह से, है ना। अर्थ के सेंटर से जो ग्रेविटी लग रही है उसकी वजह से आपका वेट है। मास तो हमेशा आपका कांस्टेंट ही रहता है, है ना। अच्छा, तो मैं क्या कर सकती हूँ यहाँ पे, मेरे को एम एम निकालना है तो डब्ल्यू बाई जी, ठीक है। तो डब्ल्यू वेट कितना दिया हुआ स्टूडेंट? वन न्यूटन। जी की वैल्यू कितनी होती है? नाइन पॉइंट एट, ठीक है, इसका मतलब वन पॉइंट नाइन एट, ठीक है। अच्छा, दूसरा मुझे क्या निकालना है यहाँ पे? फोर्स निकालनी है। तो फोर्स क्या है स्टूडेंट यहाँ पे? मास इंटू एक्सेलरेशन। तो मास कितना स्टूडेंट मेरे पास? One point one by nine eight multiply by one, तो ये कितना आ गया स्टूडेंट हमारे पास? वन पॉइंट नाइन एट न्यूटन, ठीक है जी, ओके। तो ये हमारा आ गया यहाँ पे, समझ में आया, क्लियर आपको? तो मास क्या है स्टूडेंट हमारे पास यहाँ पे? डब्ल्यू बाई जी, क्योंकि वेट जो है that is mass into G formula है ना। तो हमें तो वहां पे क्या दिया हुआ है? वेट दिया हुआ है one newton divided by G, मतलब कि नाइन पॉइंट एट, ठीक है। तो फोर्स क्या है? मास इंटू एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन कितनी दी हुई है? वन, ठीक है। तो कितना आ गया हमारे पास? One point nine point eight newton, ठीक है जी, ओके ओके। तो करेक्ट ऑप्शन क्या बना? सी ऑप्शन करेक्ट बना, वन पॉइंट नाइन एट, ठीक है। जो आप पहले स्टूडेंट करने वाले थे सब के सब, मैंने आपको वो करके दिखाया, ठीक है। जैसे स्टूडेंट शान पट्टी करते हैं ना वैसे, ठीक है जी, ओके। तो नेक्स्ट बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है, फटाफट से कर लेते हैं। कहता which printer uses a combination of laser beam and electrographic technique. कौन सा करता है? लेजर प्रिंटर करता है। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। कहता है कौन सा प्रिंटर है जो लेजर बीम और इलेक्ट्रोग्राफिक टेक्निक दोनों को लगाता है? That is the laser printer, ठीक है स्टूडेंट, ओके स्टूडेंट। तो इसी के साथ स्टूडेंट मैं यहाँ पे सेशन कर रही हूँ ओवर। तो स्टूडेंट्स, जिन भी स्टूडेंट्स ने पीसीएस बैच के लिए रजिस्ट्रेशन करनी है वो हमारा कल से, मतलब कल हमारा बैच शुरू हो गया था फर्स्ट नवंबर से, बट don't worry, अगर कोई आज की वीडियो देखकर कोई रजिस्ट्रेशन करता है अगर, ठीक है, तो उसको कोई बात नहीं, दोबारा से कवर हो जाएगा, इवन उसको रिकॉर्डेड लेक्चर भी मिलेंगे। हमारा बैच शुरू हो चुका है student for the PCS live batch है स्टूडेंट, आपको रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलेंगी। किसी स्टूडेंट ने ऑनलाइन ज्वाइन करना है तो ऑनलाइन, ऑफलाइन करना है तो ऑफलाइन, ठीक है, दोनों ही मोड में हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है, राइट। तो आप फटाफट से डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, उस पर जाइए और पंजाब पीसीएस के लिए अपनी फटाफट से रजिस्ट्रेशन करिए और पीसीएस ऑफिसर बनने का अपना ड्रीम गोल जो है उसको टाइम से पहले, अचीव करने का you know जो आपका पर्पज़ है तो आप पूरा कीजिए, ठीक है जी। नोटिफिकेशन की वेट नहीं करनी है, ठीक है, ये बात मैं बार बार बोलती हूँ। आप बस अपना सिलेबस कंप्लीट कीजिए, अपनी प्रिपरेशन कीजिए, एमसीक्यू प्रैक्टिस कीजिए, मेंस कंप्लीट करके रखिए, सो दैट जब भी नोटिफिकेशन आए आपकी सिलेक्शन नहीं रुकनी चाहिए। कभी भी आप ब्लेम मत करना बाद में कि यार मेरी किस्मत अच्छी नहीं थी या मुझे टाइम नहीं मिला या कोई इमरजेंसी आन पड़ी, ठीक है, तो ऐसी कोई एक्सक्यूज़ नहीं देना है, सिर्फ और सिर्फ अपने गोल पे फोकस करना है। ओके स्टूडेंट्स, तो इसी के साथ मैं लेक्चर कर रही हूँ यहाँ पे over. Thank you, thank you so much, have a nice day.